महामार्ग पर जब भी कोई ट्रक या गाड़ी से सामान की यातायात की जाती है, तब चेक पोस्ट पर पुलिसकर्मी इन ट्रक चालकों की जांच कर पैसे वसूलने की कोशिश करते हैं, जिससे इन्हें काफी परेशानियों का सामना करना पड़ता है। इसी भ्रष्टाचार को रोकने के लिए भाईचारा राजमार्ग परिवहन के संस्थापक नरेंद्र मिश्रा ने प्रहलाद अग्रवाल से मुलाकात कर लॉजिस्टिक कर्मचारियों की परेशानियों के बारे में चर्चा की।
देश में दिनों दिन लॉजिस्टिक कर्मचारियों की हालत बिगड़ती जा रही है। इस पर जॉइंट सेक्रेटरी प्रहलाद अपने बयान के जरिए सरकार से इन कर्मचारियों की सहायता के लिए योजनाएं तैयार करने की अपील कर रहे हैं, जो अभी तक पूरी नहीं हो पाई है।
मेरा कहना ये है, राष्ट्रहित में, देश हित में, इंसान के फेवर में, क्योंकि लो, लॉजिस्टिक इंडस्ट्रीज इतनी बड़ी है और उसकी इतनी बुरी हालत है आज कि अगर सरकार जिस तरह दूसरे किसान भाइयों के लिए औरों के लिए सोच रही है, इस इंडस्ट्रीज के बारे में भी उनको सोचना चाहिए। और ख़ास करके जो इसमें गरीब तबका है, जिसके पास एक गाड़ी है या दो गाड़ी है, उनके बारे में तो विशेष करके सोचना चाहिए, क्योंकि वो बिल्कुल पुअर लोग हैं। और सोच के उनको इसके बारे में जो भी रियायतें या जो भी उनको बेनिफिट देने हैं, कुछ दे कुछ बेनिफिट छोटे छोटे दिए हैं, उनसे कुछ नहीं होगा। अभी तो इनको इनकी हालत ऐसी है कि बड़े बेनिफिट इनको देने पड़ेंगे। और दूसरा, जो उनकी जो ड्राइवर बन ड्राइवरी कोई करना ही नहीं चाहता, उसका रीज़न ये है कि चेक पोस्टों पे पुलिस वाले जो उनको अरेस्ट करते हैं और उनसे पैसे मांगते हैं, उसके लिए भी कोई इतना डीपली सोचना पड़ेगा कि भाई ये कैसे बंद हो। तो जैसे एविल सरकार ने सेल टैक्स के लिए निकाला है, उसी तरह इसमें भी कोई ऐसी चीज़ निकाली जाए कि जहाँ से माल लोड हो उसका कोई एक ऐसा सर्टिफिकेट मिल जाए कि अगर वो गलत है तो उसका वहीं चालान ऑन ऑनलाइन चालान हो जाए, अगर वो गलत नहीं है, सही है, तो उसको ये एक क्लीन चिट या कोई ऐसा एविल टाइप का कागज़ मिल जाए, जिससे कि जहाँ भी कोई चेक पोस्ट वाला, पुलिस वाला या कोई गाड़ी रोकता है, उसको अरेस्ट नहीं करे, उसका टाइम वेस्ट नहीं करे और उससे पैसा नहीं मांगे। और दूसरा, ड्राइवरों की शॉर्टेज इतनी ज़्यादा है, उसके लिए भी सरकार को सोचना चाहिए। उसके लिए भी ड्राइवरों को इज्जत हर आदमी दे, सरकार के आदमी भी दें, हर जगह उसको सम्मान मिलना चाहिए जिस और अच्छी सैलरी मिलनी चाहिए, जिससे कि इस लाइन में ए, और लोग जुड़ें और नए बच्चे आएँ जो ड्राइवर बनना चाहें, क्योंकि उनको ये लगे कि यहाँ भी हमारे को अच्छा पैसा मिल मिलेगा और मोटर मालिक भी बनना चाहें। तो इस तरह की मेरी सोच है। मैं चाहता हूँ कि ये मेरी सोच ऊपर तक पहुँचे और उस पर सरकार विचार करके, सरकार को लगे कि मेरा सोचना ठीक है तो उस पर कार्रवाई हो और राष्ट्रहित में लॉजिस्टिक के धंधे के हित में। और ये इंडस्ट्री, सरकार ये भी देखे कि इस इंडस्ट्री से उनको कितना पैसा मिलता है, कितना पैसा मिलता है और उसके एवज में उस इंडस्ट्रीज को सरकार वापसी क्या देती है। मेरी यही रिक्वेस्ट है।
धीरे धीरे corona महामारी की चपेट में अब जीवन आवश्यक वस्तुओं को जरूरतमंदों तक पहुंचाने वाले ट्रक के चालक भी आ रहे हैं। इस पर नरेंद्र मिश्रा का कहना है कि हमारी संस्था स्वच्छ भारत स्वच्छ परिवहन के तर्ज पर काम करती है। ऐसे में परिवहन कर्मचारियों के साथ इस तरह का बर्ताव गलत है।
आज हम कल शाम को हमने प्रहलाद अग्रवाल जी को फ़ोन किया कि सर ऐसा जॉइंट एक्शन कमेटी के तहत जो आप लोगों ने काम कर रहे हैं, आज जो जो ट्रक चालक मालक या मजदूर लोग बाहर से फंसे हुए प्रॉब्लम में आ रहे हैं, इस विषय पर हम लोगों ने चर्चा करने का निर्णय लिया घर पे, तो सोशल डिस्टेंसिंग साथ में हम लोग चर्चा करेंगे और इस विषय पे हम शासन प्रशासन से आगे भी अनुमति मांगेंगे कि हम इसमें क्या कर सकते हैं, अच्छा काम क्या लोगों तक अच्छा काम पहुंचा सकते हैं। जैसा कि हमारी सोच हमारी संस्था की कि स्वच्छ भारत स्वच्छ परिवहन, जब हमारा परिवहन स्वच्छ रहेगा तो भारत ऑटोमेटिक स्वच्छ हो जाएगा। हमारा प्रयास है भ्रष्टाचार मुक्त परिवहन। जिस तरह से आज लॉकडाउन की स्थिति के समय पे corona संक्रमण को देखते हुए सरकार ने सभी बॉर्डरों में एक सुरक्षा बढ़ाई गई है, एक व्यवस्था बढ़ाई गई है, जहाँ पे स्वच्छता के आधार पर वहाँ पर किसी को कोई भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ रहा है। अभी हमने जैसे दो चार छः दिन से सुन रहा हूँ कि एक हमारे भोपाल में एक आर टी ओ को भी एक corona संक्रमण से ग्रसित हो गया है। अब उसकी जान जांच पड़ताल चालू है, उसमें से बहुत ज़्यादा से लोग फंसने की संभावना ऐसी बताई जा रही है। तो ऐसे हम परिवहन विभाग से आर टी ओ, खासकर आर टी ओ परिवहन विभाग से हमारी निवेदन है कि आप किसी भी तरह से गाड़ियों से किसी प्रकार से पैसे का लेन देन न करें और न गाड़ियों को किसी प्रकार से रोकने की प्रयास करें। आज वही गाड़ियां रोड पे चल रही हैं जो जीवन उपयोगी वस्तुओं तक पब्लिक की ले जा रही हैं और ट्रांसपोर्टिंग चालू हो गए हैं। जहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग के साथ काम हो रहा है वहाँ पे लेबर काम कर रहे हैं, क्योंकि लेबरों को भी काम मिलेगा तो रुकेंगे, नहीं तो आज पैदल घर जाने की स्थिति में हैं। हमारे सरकार से एक ही निवेदन है कि हम भाईचारा के नाते आज हम जॉइंट एक्शन कमेटी के साथ में मिलकर सभी प्रकार की समस्याओं के साथ में चलना चाहते हैं, सरकार का साथ देना चाहते हैं, सरकार के साथ में रहना चाहते हैं। किसी भी ट्रक इंडस्ट्रीज में ट्रक चालक मालक या लेबर को भी प्रॉब्लम न आए, जैसा हमने पिछले बार हमने इसी चैनल के माध्यम से हमने बताया था कि कम से कम छः महीने का इंस्टॉलमेंट गाड़ी वालों को फ्री कर दी जाए, उनके जो सरकारी टैक्स गाड़ी में किसी प्रकार के लगते हैं वो ना लगाए जाए, और जिससे ट्रक चालक मालक की भी एक तरह से पटरी ज़िंदगी पे रोड पे आ सकती है। और कम से कम पचास लाख का बीमा अगर एक ट्रक चालक को होगा, अभी ट्रक चालक भी corona के संक्रमण के शिकार होना चालू हो गए हैं, तो उनको भी कहीं न कहीं से रियायत मदद दी जाए। अगर ये मदद सरकार के तरफ से मिलती जाएगी तो उनको भी काम करने में प्रोत्साहन होगा और आगे वो आगे बढ़ेंगे। जय हिंद, जय भारत।
संदेश लोखंडे, जो छत्रपति शिवाजी महाराज संस्था से जुड़े हुए हैं, उन्होंने भी ट्रक ड्राइवरों की भावना को सामने रखते हुए कहा कि भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई शुरू है। हालांकि सभी के लिए एक प्रकार का कानून और एक प्रकार का दंड होना चाहिए। जो भी कानून बने वो ट्रांसपोर्ट और आर टी ओ दोनों पर लागू होना चाहिए।
तरीके से पूरे भारत में एक कानून बनाया गया है जो टैक्स के ऊपर बनाया हुआ है, जिसको हम कहते हैं जी एस टी। तो वैसे ही जो हमारे ट्रक एसोसिएशन है, तो हम डिमांड करते हैं कि जैसे ही आर टी ओ में एक प्रकार का कानून हो, एक प्रकार का उसमें जो दंड है वो होना चाहिए। और जिस तरीके से आ, हमारा भारत, हमारे हमारे पंतप्रधान मोदी जी कहते हैं कि हम फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी की तरफ बढ़ना चाहते हैं, तो हम उस इकोनॉमी की तरफ अगर बढ़ना चाहते हैं तो हमें उस प्रकार का ट्रांसपोर्ट सिस्टम भी बढ़ाने को होना।
corona महामारी ने सभी वर्ग को असहाय कर दिया है। इसका ज्यादा असर गरीब वर्ग पर देखा जा रहा है, जिसमें दिहाड़ी मजदूर, ट्रक चालक, रोज कमाकर गुजर बसर करने वाले लोग शामिल हैं। इनकी मदद के लिए कोई ना कोई संस्था आगे आ रही है, लेकिन एक सही कानून बनाकर, सही राहत कार्य योजना बनाकर इसे अमल में लाने की जरूरत है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोहड़ के साथ Deepika Dhaneshwar, N B C N news, Nagpur.